NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT. NIPUN BHARAT NIPUN BHARAT.
वो किरदार जैसा है वैसा करने की इच्छा होना, उस किताब की स्टोरी जैसा करने की इच्छा होना, इसी का मतलब है कोई चीज देखकर आपको उसका अनुकरण की इच्छा होती है, इसी इच्छा का मतलब प्रेरणा। इस तरह प्रेरणाएँ तुम्हारे जीवन में आती है। तुम इस तरह की प्रेरणा भी लेते हो। प्रेरणा की कैटेगरी में हम जो कोई भी काम करते हैं वो पिछली दोनों कैटेगरी से थोड़े ऊपर के स्तर का है। जब हम सिर्फ बख्शिश की वजह से काम करने से किसी प्रेरणा से काम करते हैं तो वो काम बहुत अच्छा और मजेदार होता है। हमारे जीवन में हमें यह भी देखना पड़ेगा कि मेरे जीवन में ऐसे कौन से काम हैं जो मैंने प्रेरित होकर किए या कुछ प्रेरणा की वजह से किए। तुम्हें जरूर ऐसे काम मिलेंगे जो तुम्हारे जीवन में तुमने प्रेरित होकर किए हैं। दोस्तों, डर और बख्शिश के ऊपर के कैटेगरी है मैंने प्रेरित होकर काम किया। तो प्रेरणा का मतलब क्या है कि प्रेरणा में हम अनुकरण करते हैं, किसी व्यक्ति जैसा होने की इच्छा करते हैं, किसी किरदार जैसा हमारे साथ हो ऐसा लगना, ये सब अनुकरण का मतलब ही प्रेरणा है। दोस्तों, मैं काम क्यों करता हूँ? इसका चौथा स्तर यह है, वो है स्वयं प्रेरणा। हमने देखा कि मैं काम करता हूं क्योंकि मुझे डर लगता है, मैं काम करता हूं क्योंकि मुझे बख्शिश मिलने वाला है, मैं काम करता हूं क्योंकि मैं प्रेरित हो गया हूं। लेकिन इन सबके ऊपर का स्तर है मैं काम करता हूं क्योंकि मैं स्वयं प्रेरित हूं। दोस्तों, प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा में फर्क है। क्या है यह फर्क? जब मैं प्रेरित होता हूं तो मैं किसी चीज की वजह से प्रेरित होता हूं, मैं किसी व्यक्ति से प्रेरित होता हूं और उससे प्रेरित होकर वो जैसे कर रहा है या उसके साथ जैसे हुआ है वो मेरे साथ भी होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है, यह है प्रेरणा। तो फिर स्वयं प्रेरणा क्या है? स्वयं प्रेरणा में आपको किसी से प्रेरणा लेने की जरूरत नहीं होती, आप खुद ही स्वयं प्रेरित होते हैं और अपने आप से ही नवनिर्माण करने लगते हैं। वो नवनिर्माण किसी और को प्रेरित करते हैं और आप काम करते जाते हैं। प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा में क्या फर्क है? तो प्रेरणा के स्तर पर हम किसी का अनुकरण करते हैं। जब हम स्वयं प्रेरित होते हैं तब हम अनुकरण के आगे निकल जाते हैं और हम खुद नवनिर्मिति करते हैं। हम जब ऐसा कहते हैं कि हम स्वयं प्रेरित होकर काम करते हैं तब यह समझना पड़ेगा मैं उस काम में कुछ नया निर्माण कर रहा हूं, मैं क्रिएटिविटी या सृजन से निर्माण कर रहा हूं और यह नवनिर्मिति हुई तो समझ लीजिए कि आप स्वयं प्रेरित हो या फिर स्वयं प्रेरणा के स्तर पे वो काम कर रहा है। तो हमें ये देखना पड़ेगा या फिर हमारे ध्यान में आएगा कि इन चार कैटेगरी में से यानी डर, बख्शिश, प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा, इनमें से सबसे अच्छी और मजेदार कोई कैटेगरी है तो वो है स्वयं प्रेरणा की।
जो जो काम मैं स्वयं प्रेरित होकर करता हूँ, उस काम से मुझे अधिक प्रेरणा मिलती है, उस काम से मुझे ज्यादा आनंद मिलता है और उसका मुझे अधिक समाधान मिलता है। आपने जो बड़े बड़े शब्द लिखे हैं, उनमें से सबसे ज्यादा आनंद तुम्हें उसी काम से मिलता है जो काम आपने स्वयं प्रेरणा से किया है। तो प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा में थोड़ा फर्क है। वो क्या है? वो है अनुकरण और क्रिएटिविटी। यही उनमें फर्क है। तो प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा में थोड़ा फर्क है, वो है अनुकरण और क्रिएटिविटी। मैं तुम्हें एक उदाहरण देता हूं जिससे आपको प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा में फर्क समझ आएगा। वाशिम के कुछ शिक्षक सातारा में कुमठे बीट देखने गए थे। वहां दो तरह के शिक्षक गए हुए थे। पहले शिक्षक वे थे जो सिर्फ कुमठे बीट देखने के लिए नियोजन करके वाशिम से निकले। पूरे केंद्र ने कुमठे बीट देख लिया, कुमठे बीट की सारी एक्टिविटीज भी देख ली और स्कूल में लौटने पर वो एक्टिविटीज भी करने लगे। ये एक कैटेगरी थी। दूसरे शिक्षक ऐसे थे कि वहां पर महाबलेश्वर है, महाबलेश्वर में शिक्षक संघ घटनाओं का अधिवेशन था और वो शिक्षक नेता उस अधिवेशन में गए थे। शिक्षक संगठना की मीटिंग होने के बाद उन्हें ऐसे ध्यान में आया कि पास में कुमठे बीट है, हम भी वहां जाकर आएंगे, बहुत सारे लोग जाते हैं। उन्होंने भी कुमठे बीट देखा, वापस स्कूल गए और उन्होंने भी काम शुरू किया। इन दोनों कामों में क्या फर्क है? यह फर्क अगर हम समझे तो हमें प्रेरणा और स्वयं प्रेरणा का फर्क भी समझ में आएगा। तो ये जो शिक्षक नेता गए थे, वो लौटने के बाद उन्होंने काम शुरू किया, उन्हें वो काम अच्छा लगा। शिक्षकों का काम कम हो रहा है और छात्र भी ज्यादा पढ़ रहे हैं। फिर उन्होंने उनके स्कूल में भी वो काम करना शुरू किया और वो काम करते गए। ये काम उन्होंने क्यों किया? इसलिए नहीं कि उन्हें डर लगा या उन्हें कोई बख्शिश मिलने वाला था। वो प्रेरित हो गए और उसने ये काम कर दिया और उन्हें ऐसा लगा कि ये हमें करना चाहिए, क्योंकि आपको मालूम है शिक्षक नेता डर के भी आगे है और बख्शिश के भी। इनके लिए वो डर या बख्शिश ये विषय नहीं था, पर वो प्रेरित हुए थे, इसलिए उन्होंने ये काम किया।